हेलो फ्रेंज बेलकम बैक तो माई चैनल जिसका नाम है ओनेश्टुवाई समीर आज हम एक नया वीडियो लेके जिसमें कि आज हम बात करेंगे जो टावर फैन आपने देखें हैं एक्जवीशन में ऑनलाइन और जहां कहीं भी देखें हैं आपने और इसकी इतनी तारीव कि बहुती कम मिलता है मानके चली आगर आगर सो दुकाने आप देखोगे तो उसमें शायद एक दो के पास में टावर फैन रखा हुआ मिल जाए तो सवाल ये उड़ता है कि जब इतनी अच्छी चीज है इतना अच्छा प्रोडक्ट है तो यह दुकान वाले क्यों नहीं ब होता क्या है कि यह tower फेंच जोना है यह पूरी तरह से जूट के बेस पे चलता है और जूट के बेस पे ही इसको बेस सकते हों अगर आप सच बोलकर बेचोगे ना तो यह बिचता ही नहीं है reason यह कि यह पंखा है और इसकी जो costing है वो जो है salesman को मिलनी पाती इसलिए वो दुकान पर रखकर कम interest करता है बेचने के लिए अगर वो सच बोलकर बेचेगा इसको तो कोई इसको लेगा ही नहीं क्योंकि तो दुकान वाले जो होते हैं तो जिनकी खुद की दुकान होती है या किराय पर आपके local area में दुकान रखे हुए हैं तो वो इस product को इसलिए बेचने से कतराते हैं क्योंकि वो यह चीज नहीं बोलेंगे कि यह बिना पानी के ठंडी हवा देगा आपको या फिर वो यह नहीं बोल सकते कि यह AC जैसी cooling करेगा आपको क्योंकि आप रहते हो उसी area में और आपको मान के चलिए जूड बोलके उसने वाला पंखा है सेम वैसी अवादेर आईए तो reality जो है न तो shopkeepers इस product के बारे में अच्छे से जानते हैं कि यह क्या product है तो इसलिए यह दुकानों पर नहीं बिखता है लेकिन मेले में क्या होता है एक्जवीशन में क्या होता है ओनलाइन क्या होता है कि आपको वहां पर जो यह मार्च का था क्योंकि मार्च में ही ज्यादा एक्जवीशन होते हैं इस product के जिससे की temperature थोड़ा सा डाउन रहता है और यह ठंडी हवा आपको दिखा पाते हैं तो इसलिए मार्च में इस product के एक्जवीशन लगते हैं तो मानके चलिए आपको एक्जवीशन में यह आता है जैसे की रियल फैन चलता है उसी तरह से हवा लगने लगती है लेकिन उस टाइम आप comparison नहीं करते हो और उसकी ठंडी हवा को सूचते हो कि हाँ यह cooler जैसी हवा दे रहा है बिना पानी के लेकिन अब हकीकत पता चलने से फायदा क्या है क्योंकि जहां से आपने लिया इस एच्जिवीशन से लिया था वह एक्जिवीशन तो बंध हो चुका वहाँ पर 10 दिन का एक्जिवीशन लगा था है उनका उसके बाद आप उसकी रिटन कर सकते ना ही आप उसके से कुछ बोल सकते हो थो फो फेक नंबर होते और जो आपको बिल दिया जाता है वो दुकान पूरे एरिये में कहीं होती नहीं आगर होती भी है दस दिन के लिए कुछ रुपया दे दिया जाता है दुकान वाले को और बोल दिया जाता है कि यह हमारा सर्विस सेंटर है यहां के दिखा दीजेगा और अगर आप लेके है क्योंकि उनको सच्चा ही सारी पता होती कि ये पंखा है और आपको कूलर बनाके बेचनी सकते तो इसलिए वह दुकान वाले इसको रखते नहीं है क्योंकि इनका जो सबसे ज्याधा चैताशा क्रें करते हैं वह निकालते हैं वह गाहो धेहात जा कर इस प्रोड़क्ट को स्कीम में लगाकर बेचते हैं और वहां पर सबसे ज़्यादा खपत होती है इस प्रोड़क्ट की और आप यखीन वानिएगा यह 12-1300 रुपए का जो प्रोड़क्ट है यह लोग चार-चार हजार रुपए पांच-पांच हजार रुपए का बेचते हैं और सिर्फ यह कहके कि भाई यह एसी जैसी हवा देगा यह बिना पानी वाला कूलर है चीज वह इस कॉन्फिडेंस के साथ इसलिए कहते हैं क्योंकि यह बिल्कुल मौर्निंग में जाते हैं 6-7 बजे क लंबसम जो क्यों होता है थंड़ वी थंढ़ा देगा तो यह चलाते तो यह भी थंढ़ी आवा देता तो गाउं में जो लोग रहते हैं वह फस जाते हैं सश्ते के चक्कर में कि हमें चार-पांच-चैर हुपए में एसी जैसा प्रॉडक्त मिलना है तो वह खरीद लेते है फिर उसके बाद यही चीज होती है, वो phone मिलाते हैं, phone नी receive होता है, फिर यही चीज fraud हो जाता है उनके साथ में, तो यह reason होता है, यह product दुकानों पे इसलिए नहीं बिखता है, क्योंकि वो जूट नहीं बोल सकते हैं, तो यह जो product है, यह सिर्फ fairy वाले सबसे जादा निकालत हैं, इसलिए यह product चल रहा है, I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया है, तो चैनल को like and subscribe करना ना भूलेगा, thank you so much, वीडियो देखने के धन्यवा,